Hello friends, welcome guys one second new video. दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं एक और प्रोडक्ट अनबॉक्सिंग करने वाला हूं रिलेटेड डेस्कटॉप के ऊपर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने एक डेस्कटॉप परचेज किया है पर्सनली तौर पे अपने घर के लिए। तो यहाँ पे मैंने एक और प्रोडक्ट जो परचेस किया है वो प्रोडक्ट होने वाला है यहाँ पे टीपी लिंक के तरफ से जो एक wifi डिवाइस। आप देख सकते हैं यहाँ पे wifi डिवाइस है टीपी लिंक के तरफ से। एक्चुअल में क्या होता है कि जब आप लैपटॉप को यूज़ करते हैं तो लैपटॉप में आपको wifi या ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, बट अगर आप डेस्कटॉप लेते हो तो बहुत हाई कॉन्फ़िगरेशन में जब आप जाते हो तब आपको वहाँ पे wifi या ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जो मिलती है। बट नॉर्मली अगर आप लेते हो तो उसमें आपको wifi या ब्लूटूथ की जो कनेक्टिविटी होती है वो नहीं मिलती है। उसके लिए आपको एक्स्ट्रा जो है wifi या ब्लूटूथ के लिए आपको लगानी पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने परचेस किया है एक wifi कनेक्टिविटी जिसकी स्पीड है डेढ़ सौ एमबीपीएस की स्पीड है और टीपी लिंक की तरफ से है, ब्रांडेड जो है ये। इसका मॉडल जो है वो T L W N seven eight one N D है, ठीक है। अगर आप अपने डेस्कटॉप में wifi लगाने के लिए सोच रहे हैं तो ये प्रोडक्ट आपके लिए काम आ सकता है, ठीक है। अभी मैंने परचेस किया है, ये आज ही डिलीवर हुआ है मुझे और ये लगाऊंगा मैं अभी अपने सीपीयू में। कैसे इसको इंस्टॉल करना होता है वो सारे प्रोसेस बताऊंगा, ठीक है। बाकी इसके अंदर क्या-क्या अनबॉक्सिंग करने पे मिलता है वो भी अभी मैं इस वीडियो पे कवर करने वाला हूँ। फिलहाल अगर आप हमारे चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना और साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो let's first talking about the this boxes, okay. तो यहाँ पे अभी आप देख रहे होंगे, मैं अभी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो अभी आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये जो है टीपी लिंक के तरफ से है और यहाँ पे स्पीड देख रहे होंगे 150 M B P, M B P S का स्पीड ये कवर करेगा। वायरलेस PCI एक्सप्रेस एडेप्टर है, ठीक है। इस टाइप का कुछ एडेप्टर मिलता है जो आपका मदरबोर्ड में ही डायरेक्ट ये फिट हो जाता है, ठीक है। कैसे इसको फिट करना होता है वो अभी मैं आपको आगे वीडियो पे जरूर कवर करूंगा, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो डेढ़ सौ एमबीपीएस का wifi है, advance security, low profile and full height brackets, यानी इसके अंदर दोनों ब्रैकेट्स मिलेंगे। Let's see, देखते हैं अभी इसको अनबॉक्सिंग करके कि दोनों मिलते हैं या नहीं मिलते हैं। फिलहाल अभी इसमें यही बताया गया है। इस साइड में अगर आते हैं तो यहाँ पे आपको दिखता है डेढ़ सौ एमबीपीएस का यहाँ पे जो है ये टीपी लिंक का वायरलेस कनेक्टिविटी होने वाला है। पैकेज कंटेंट में आपको क्या क्या मिलता है, यहाँ पे डेढ़ सौ एमबीपीएस का wireless N P C I express adapter T L W N seven eight one N D model मिलने वाला है, जिसमें low profile brackets, quick installation guide, resources CD, ठीक है। हो सकता है सीडी के अंदर इसका ड्राइवर हो और ड्राइवर को कैसे इंस्टॉल करना है वो भी मैं आपको आगे वीडियो पे जरूर कवर करूंगा, ठीक है। इसका स्पेसिफिकेशन देखते हैं तो standard I triple E eight zero two point eleven B oblique G oblique M इसका जो है स्टैंडर्ड कॉन्फ़िगरेशन है। इंटरफेस की बात करें तो पीसीआई एक्सप्रेस 2.0 है। एंटीना जो है वन रिचार्जेबल एक्सटर्नल एंटीना है, एलईडी स्टेटस भी वहां पे दिखाएगा हेल्दी है या नहीं है। सिक्योरिटी में बात करें तो यहाँ पे आपको कैसे सारे सिक्योरिटी देखने को मिल जाता है, W E P, W P A, W P A two, W P A P S K, W P A two dash P S K, इतने सारे आपको यहाँ पे इसमें सिक्योरिटी मिल जाती है, ठीक है। डायमेंशन की बात करें तो दोस्तों डायमेंशन ज़्यादा बड़ा नहीं है, यहाँ पे eight point four point eight into three point one into zero point eight का इंच का इसका डायमेंशन मिल जाता है।
इस साइड आते हैं तो बॉक्स में यहाँ पे देख रहे होंगे N one fifty stability for your daily needs, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से होगा, ये राउटर में काम करेगा, 2.4 गीगाहर्ट्ज की स्पीड में काम करेगा। ब्रैकेट्स, दो ब्रैकेट्स यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और ये जो प्रोडक्ट है इसकी एमआरपी प्राइस की बात करें तो वन टू डबल नाइन यानी अराउंड थर्टीन हंड्रेड के आसपास इसका एमआरपी प्राइस है। बट ये मुझे ऑनलाइन जो है ये 599 का मिल गया था अमेजन पे, जो अभी ऑफर चल रहा है। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो अनबॉक्सिंग करने के बाद ये मैंने इसको कवर को ओपन कर दिया है। कवर को ओपन करने के बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे रैपर के अंदर आपको एक एडेप्टर मिल जाता है। तो यहाँ पे देख रहे होंगे कुछ इस तरीके से एडेप्टर होगा इसके अंदर, और ये आपके जो है सीपीयू में जो है असेंबल्ड होगा और यहाँ पे इसके एंटीना मिल जाती है, ठीक है। तो क्वालिटी वाइज अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी दिख रहा है यहाँ पे। अभी इसको कैसे फिट करना होता है वो भी मैं आगे वीडियो में कवर करने वाला हूँ, ठीक है। और बाकी देख लेते हैं क्या मिलता है। तो जैसे बोल रहे थे कि एक स्मॉल ब्रैकेट और एक लार्ज ब्रैकेट दोनों दिया जाएगा, तो यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट भी दिया गया है। अगर आपके डेस्कटॉप के जो सीपीयू है अगर उसमें स्मॉल ब्रैकेट लगता है तो आप इस ब्रैकेट को भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दो ब्रैकेट हमें इसमें मिल जाते हैं। नीचे चलते हैं तो नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आपको एक रिसोर्सेज सीडी यानी इसमें ड्राइवर हो सकता है मे बी इसका ये मिल जाता है, और साथ में आपको यहाँ पे यूजर गाइड मिल जाता है, ठीक है। तो अभी रखते हैं इसको साइड में और चलिए आपको दिखाते हैं कैसे जो है इसको इंस्टॉलेशन किया जाएगा। सो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं सीपीयू की तरफ। तो चलिए फटाफट हम सीपीयू को ओपन कर लेते हैं। तो ओपन करने के लिए साइड वाला इसका प्लेट को खोल लेते हैं, मतलब सारे स्क्रू को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे आपको जैसे मैंने एक वीडियो पे बताया था, इसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू पे भी दिखाया था, ये जो है आपका एक्रेलिक का जो है टफन ग्लास है और स्क्रू के लिए भी आपको कोई स्क्रू ड्राइवर की रिक्वायर्ड नहीं होती, हाथ से ही ये खुल जाती है। तो फटाफट हम इसको ओपन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमने सारे स्क्रू यहाँ से ओपन कर दिया है और इस वाले पीस को हम निकाल देते हैं। देखिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट है ये, ठीक है। तो ये ग्लास एक्रेलिक ग्लास है यानी पॉलीकार्बोनेट, ये टूटेगा नहीं कभी भी, ठीक है। और यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे जगह बहुत कम है, बट let's see देखते हैं। एक्चुअल में ये लगाने के बाद, हाई ग्राफिक्स कार्ड लगाने के बाद यहाँ पे जगह बहुत कम बैठ गया है। तो उसके लिए हम यहाँ से साइड में एक प्लेट दिया हुआ है, इस प्लेट को हम ओपन करेंगे। अभी शायद आपको दिख जाए, यहाँ पे स्क्रू है, ये स्क्रू को हम ओपन करेंगे, ठीक है। देखिए ये हमने ओपन कर दिया है यहाँ से और हमें ये वाली पीस निकालनी पड़ेगी। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये वाला पीस यहाँ से निकाल दिया है, ठीक है। अब हम इसको यहाँ पे फिट करेंगे इसको, तो इसको हम अंदर से ही फिट करनी होगी अपने को। तो अंदर से हम इसको राउटर को इस तरीके से यहाँ से ले लेंगे, राउटर को यहाँ से इस तरीके से लेके, और आई थिंक सो यहीं लगने वाला है ये। और ये आ गया मेरा कनेक्टर के पास बिल्कुल भी, ठीक है। शायद आपको ना दिख रहा हो तो मैं कैमरा थोड़ा पास से ला के दिखा देता हूँ आपको।
ये देख सकते हैं, और यहाँ पे ये फिट होगा, ठीक है। तो हम इसको फिट कर दिए हमने, ये फिट कर दिया हमने, और ये फिट कर दिया हमने यहाँ पे, और यहाँ पे कूलिंग फ़ैन के पास ही आ गया है, तो भी कोई बात नहीं है, बहुत जगह है। और ये हमारी wifi राउटर ऐसे हो जाएगी ऊपर की तरफ, ठीक है। अभी मैं बैक साइड से भी दिखाऊंगा आपको। तो चलिए मैं इसको स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको शायद मे बी। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक स्क्रू लगाना पड़ेगा। तो एक स्क्रू में इसके साथ तो स्क्रू मिला नहीं, लेकिन मेरे पास स्क्रू है जो सीपीयू के साथ मेरे पास आया था स्क्रू, तो वहाँ से मैं एक स्क्रू निकाल लेता हूँ। और यहाँ पे स्क्रू लगेगा एक बड़ा वाला, यार बड़ा वाला स्क्रू कहाँ मिलेगा, ये, ये इसके अंदर स्क्रू मिलेंगे। ये स्क्रू हम इसको यहाँ पे टाइट करेंगे, ठीक है। देख रहे होंगे यहाँ पे हमें टाइट करना होगा। ये देखिए, ये हमारा प्लेट बिल्कुल फिक्स हो गया है। अब हम इस वाले प्लेट को यहाँ पे फिक्स कर देंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे फिट हो जाएगा। और यहाँ पे सारे स्क्रू के पॉइंट दिए हुए हैं, स्क्रू लगा के भी आप रख सकते हो, और ना अगर आप स्पेयर में रखना चाहो तो स्पेयर में भी रख सकते हो, ठीक है। अभी मेरे पास अभी तीन स्क्रू ऑन है, तो फिलहाल मैं इसी में लगा के रख दूंगा, क्योंकि बाद में मिले ना मिले ये स्क्रू मुझे। सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पूरा कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पे देख रहे होंगे wifi राउटर, तो इससे काफ़ी अच्छा आपको रेस्पॉन्स मिलता है, ठीक है। ये अभी कहीं पे भी एंगल में आप बेंड कर सकते हैं, देख रहे होंगे पूरे एंगल में बेंड हो जाता है। मैंने इसको सीधा रखा हुआ है और इसको फुल टाइट कर देना है। यहाँ पे एक एलईडी इंडिकेटर भी दिया है, जब ये रन होगा तो एलईडी इंडिकेटर ब्लिंक करेगा, ठीक है इसका। अब बाकी मैं इस साइड का कवर लगा देता हूँ, क्योंकि इसका रिक्वायरमेंट नहीं है, ये पूरा हो चुका है हमारा काम कंप्लीट। तो इसको लगाना भी काफ़ी आसान है, इसको इस तरीके से हमें यहाँ लगा लेना होता है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये हो चुकी है हमारी पूरी कंप्लीट। हमने यहाँ पे लगा दिया है अपना जो राउटर था wifi का, वो इंस्टॉल कर दिया है। Let's see इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद जो है दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था यहाँ पे सीडी दिया था, बट मेरे अभी सीपीयू में जो है मैंने सीडी को इंस्टॉल नहीं किया है। सो दैट्स वाई मैंने क्या किया है कि सीडी को जो है पेन ड्राइव में कन्वर्ट कर दिया है सॉफ्टवेयर को। पेन ड्राइव से हम इंस्टॉल करेंगे सॉफ्टवेयर को और लेट्स सी देखते हैं कि इसका वर्किंग क्या है, ठीक है। कैसे कनेक्टिविटी होगा, क्या कनेक्टिविटी होगा, क्या क्या रेस्पॉन्स होगा, कैसा स्पीड मिलने वाला है, वो सारे आप वीडियो पे कवर होने वाला है। थोड़ा सा वीडियो जरूर लेंदी है दोस्त, लेकिन आपको इन्फॉर्मेशन भी देना बहुत जरूरी है चीज़ का। तो लेट्स सी वीडियो को पूरा कंप्लीट एंड तक वॉच करना। हो सकता है जितना शॉर्ट करूँ उतना शॉर्ट कर सकता हूँ वीडियो को, बट चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, हमने सारे चीज़ जो है कनेक्ट कर दिया है। चलिए लेट्स सी इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो फर्स्टली मैं स्विच को ऑन करूंगा, दोनों स्विच को यहाँ से ऑन कर देता हूँ। दोनों स्विच को ऑन कर दिया है। लेट्स सी मैं सीपीयू को भी ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एलसीडी ऑन हो चुका है।
सो फ्रेंड्स यहाँ पे अभी आप देख रहे होंगे यहाँ पे जो है ड्राइवर इंस्टॉल का आ चुका है। Now you can connect your computer to wifi network, ठीक है। ये हो चुका है हमारा पूरा कनेक्ट और यहाँ पे अब हम अपने wifi को कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम कर देते हैं क्लोज और देख रहे होंगे दोस्त यहाँ पे पूरा wifi का सिस्टम आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे कनेक्टिविटी के लिए आ चुका है। यानी इट मीन दैट कि जो मैंने wifi कनेक्टिविटी मंगाई थी वो मेरा काम कर रहा है। बाकी इसका जो 150 Mbps का स्पीड है वो बिल्कुल सही है। बाकी वो आपका डिपेंड करता है कि आपका जो राउटर है, इस तरह का अगर आपके पास राउटर है वो राउटर कितने स्पीड पे काम करता है, ठीक है। तो मेरे पास अभी फिलहाल यहाँ जियो का राउटर है, इसी से मैं नेट यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे अभी इसका स्पीड अभी इस समय तो नहीं मिल रहा है, बट जब रात को मैं ऑपरेटिंग करता हूँ ठीक ठाक स्पीड इसका मिल जाता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देख रहे होंगे तो मेरा जो ये फुल मकसद था जो मैंने वीडियो बनाया यहाँ पे जो टीपी लिंक इंस्टॉलेशन के ऊपर वो पूरा सही तरीके से जो है वर्क कर रहा है। अगर आप भी चाहते हो अपने डेस्कटॉप को पूरा फुल कॉन्फ़िगरेशन देना wifi कनेक्टिविटी के साथ, तो ये वाला एडेप्टर आप मंगा सकते हैं, क्योंकि ये एक्सटर्नल पेन ड्राइव की तरह वर्क नहीं करता, ये आपको बिल्कुल जो है मदरबोर्ड में ही इंस्टॉल हो जाता है। मदरबोर्ड में इंस्टॉल होने के बाद इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होता है। सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के बाद एज इट इज जैसा आपका लैपटॉप वगैरह काम करते हैं जैसे wifi कनेक्टिविटी, तो सेम एज इट इज यहाँ पे डेस्कटॉप में भी आपको मिल जाता है। तो दोस्त यही था आज के इस वीडियो पे, कैसा लगा आपको वीडियो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और सामने भी आप डिस्प्ले देख रहे होंगे, ये सेवन ट्वेंटी सेवन इंच का एसर ब्रांडेड की तरफ से जो है फुल एच डी पे जो है ये है और बिल्कुल स्लिम है ये, ठीक है। और इसमें फ्लिंकर का कुछ भी ऑप्शंस नहीं देखने को मिला। बाकी सारे अगर आप लैपटॉप या डेस्कटॉप पे अगर, अगर वीडियो शूटिंग करते हैं ना, फ्लिंकर का एक दिखता है आपको, यहाँ पे आपको कोई फ्लिंकर नहीं दिख रही है, तो काफी अच्छा ये डेस्कटॉप भी होने वाला है। अगर आप मॉनिटर को लेना चाहें तो ले सकते हैं, ऑनलाइन मैंने परचेस किया था इमरजेंसी, अगर आप चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके इसको परचेस कर सकते हैं। बस दोस्तों आज की वीडियो पे इतने था, बहुत जल्द मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you very much watching, have a nice day.